गोल लागतानी समाचार बटुए स्चमरी से रिपोर्टर बने दिनेस राय जी खबर के हेडलाइन सुनी एक वाई सनो इसकूल बाजय और ट्रेन के डिबा में चल रहल बा कलास बनल आकरसन के केंडर खबर काबा विस्तार से सुनी एक तरफ जहां सिक्षा वीभाग नया नया कर नामा के लेके चर्चा में बनल रहला तो ओजे दूसरा तरफ हेगो बिद्याल में अईचन विबा जहां सिक्षक बच्चन के सिक्षक के परती आकर्षित करे के उद्री से से पूरा स्कूल के ही रेल के डीबा के सकल में तब्दील को दले बानी बक्सर जीला के उतक्रमित उच विद्याले खरहाट आण के परधाना ध्यापक पूरा स्कूल भवन के ही रेल वोगी के तरह बनोई ले बानी ओजिये स्कूल प्रवंधन द्वारा कोईल गईल एह अनुठ पहल के आसपास के लोग के द्वारा तारीफ को इल जाता है। में सुधार से जूड़े बेहतर परियोग खातिर परधाना ध्यापक खिलेश्वर कुमार चौबे के पोहिले भीराष्ट पती आजीला अस्कर पे कोई पुरुषकार से सम्मानी कोई जाचुकलबार। बता दी कि यह परकार के प्रियोग रोगरा देखला के बाद स्क्रीम पोईशन लागी जैसे रेल के बोगी हो और एलवेस्टेशन हो। यतना खुबसूरती से बनावर विद्याले हैं। बाच्चा भी काफी संख्या में हैं विद्याले में जूटता रहे। कहें से कि उनका लागता कि हम परेट फारम पोड़ जाता नहीं और पढ़ाई करता नहीं। आतना खुबसूरत पानी बजाओ बचाओ के स्लोगंदी हल बतुए जल जीवन हरियाली के स्लोगंदी हल बतुए। यानि कि अगर जीला में कहीं परियोग देखे के बटुए तो रहुरा खरहा टान उतक्रमित उच्विद्याले पेचल जाए। या देखला के बाद रहुरा मंत्र मोगल हो जाई दूर से पर्थम दिश्टिया तो रहुर आँखियों चोंधी आ जाई। लागी की कोनो रेलवे स्टेशन हो बयान सुझी। एक्ट्वली यह है क्यों तो यही एक सोच थी। इस नए माहौल से बच्चों पर क्या असर होगा। मुझे लगता है बच्चे अभी प्रेरित होंगे। क्योंकि माहौल से मिजाज बदलता है। क्योंकि से ही बच्चों पर सकरात्मक असर होगा। अभीभावक भी खुश होंगे। अभीभावक भी बच्चों को प्रेरित करेंगे। क्योंकि देखिए यह बहुत पहले से माना जाता रहा है कि कि किसी निराज का जो है बरतमान उसकी सत्ता में और भविष्य उसके सिक्ष्ण संस्थानों में दिखता है। अध्यापक होने के नाते हैं यह हमारी नेतिक प्रतिवद्धता बनती है कि जो भी हमारे पास उपलब्ध संसाधन है उस संसाधन से हम अपने विद्याले को दिख्षित करें और इसके लिए मैं विशेश रुप से धन्यबाद देना चाहूंगा अपने एससे के डिपियो श्री राज्यंदर चौधरी जी को जिन्होंने मुझे कुछ ट्रैक से अलग हटकर करने के लिए प्रेरित कि सर ऐसी सोच आपको कहां से मिले अध्याफक पुत्र हूं भी रासत में मिली मेरे पिता जीवी अध्याफक रहे हैं और इसको लेकर करके सरकार के तरफ से कोई साहता नहीं वो अनुदान मिलता रहता है जैसे अभी हमारे विद्याले को मिला था दोजार उनीस बीस के लिए एक लाक रुपए है तो अनुदान मिलता है तो उसके साथ एक गाइड लाइन्स आता है कि उस पैसे से आपको क्या क्या करना है तो चुकि पहली बार अनुदान मिला था तो जो मुझे गाइड लाइन्स मिला था उसके अनुसार समर्सेबूल करना था वो मैंने समर्सेबू लगा दिया तेरा नल लगा दिया जूसरा करना था बच्चों के लिए लाउड़ी स्पीकर की बवस्ता करना था कि चेतना सत्र को आकर कि अग्याओ कि